प्रिय शिक्षार्थियों, नमस्कार। आज के इस अंक में मैं ज्योति कौशिक मेनन आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज व्यवसाय अध्ययन के तहत हम पढ़ेंगे नियुक्तिकरण भाग एक। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रबंध के पाँच कार्य हैं। पहला नियोजन, दूसरा संगठन, तीसरा नियुक्तिकरण, चौथा निर्देशन एवं पांचवा नियंत्रण। तो हम इसके तीसरे कार्य नियुक्तिकरण के बारे में आज पढ़ेंगे। आज हम क्या पढ़ेंगे देख लेते हैं कि नियुक्तिकरण की अवधारणा क्या है, उसकी आवश्यकता क्या है, उसका महत्व क्या है एवं मानव संसाधन प्रबंध क्रिया के रूप में नियुक्तिकरण क्या है। नियुक्तिकरण के तीन महत्वपूर्ण घटक हैं, भर्ती, चयन एवं प्रशिक्षण। एक एक करके इनके बारे में हम जानेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कोई भी संगठन अपने आप में प्रतिभाशाली नहीं होता। संगठन में कार्यरत लोग किसी भी संगठन की सफलता को सुनिश्चित करते हैं। किसी भी संगठन की नींव प्रतिभाशाली और मेहनती लोग होते हैं, जो किसी भी संस्था की प्रमुख संपत्ति होते हैं। इस प्रकार पर्याप्त स्टाफिंग, पर्याप्त नियुक्तिकरण या उपयुक्त मानव संसाधनों के लिए प्रावधान किसी भी संगठन की सफलता के लिए आवश्यक कदम है। आइए जान लेते हैं कि नियुक्तिकरण का अर्थ क्या है। संगठन संरचना की योजना और चयन के बाद प्रबंधन प्रक्रिया में अगला कदम संगठन में प्रदान किए गए विभिन्न पदों को भरना होता है। इसे ही नियुक्तिकरण का कार्य प्रबंधन कहा जाता है। सबसे सरल शब्दों में यदि हम जानें तो नियुक्तिकरण ही लोगों को नौकरियाँ दे रहा है, नौकरियों में डाल रहा है। यह कार्यबल की योजना के साथ शुरू होता है और इसमें भर्ती, चयन, प्रशिक्षण, विकास, पद उन्नति, मुआवजा, पारिश्रमिक और कार्यबल के प्रदर्शन मूल्यांकन जैसे विभिन्न अन्य कार्य भी शामिल होते हैं। संक्षेप में यदि हम समझें तो नियुक्तिकरण का अर्थ है सही लोगों को नौकरियों में लाना। किसी भी संगठन की सफलता के लिए उपयुक्त मानव संसाधन एक महत्वपूर्ण आवश्यकता है एवं नियुक्तिकरण एक सतत प्रक्रिया है, अर्थात निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, क्योंकि कुछ लोग नौकरियाँ छोड़ करके संस्था को छोड़कर बाहर जा सकते हैं एवं संस्था यदि विकासरत है तो कुछ नई नौकरियाँ भी पैदा हो सकती हैं, अर्थात निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है नियुक्तिकरण।
अब जान लेते हैं कि नियुक्तिकरण की आवश्यकता क्या होती है। नियुक्तिकरण अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है, क्योंकि यदि लोग ही नहीं होंगे तो संस्था क्या कार्य करेगी। इसलिए सही लोग आपके व्यवसाय को शीर्ष पर ले जाने में आपकी सहायता कर सकते हैं, जबकि गलत लोग आपके व्यवसाय को तोड़ सकते हैं, धराशायी कर सकते हैं। इसलिए नियुक्तिकरण संगठनात्मक प्रदर्शन का सबसे मौलिक एवं महत्वपूर्ण अभियान है। नियुक्तिकरण के माध्यम से प्रौद्योगिकी तीव्र प्रगति सुनिश्चित होती है। संगठन का बढ़ता हुआ आकार जो है उसके कारण भी नियुक्तिकरण की आवश्यकता बढ़ जाती है। इसके अलावा मानव का व्यवहार जटिल होता है, क्योंकि बदलते समय के साथ-साथ उसके अंदर व्यवहार परिवर्तन होता रहता है, जिसके कारण भी नियुक्तिकरण की जो आवश्यकता है वो बहुत ही अधिक है। नियुक्तिकरण के महत्व को यदि हम जानें तो विभिन्न नौकरियों के लिए सक्षम कर्मियों की खोज और प्राप्त करने में नियुक्तिकरण ही मदद करता है। सही व्यक्ति को सही कार्य पर रखकर उच्च प्रदर्शन के लिए तैयार करता है एवं उद्देश्य प्राप्त करने में मदद करता है। तीसरा, प्रबंधकों के लिए यदि उत्तराधिकार नियोजन के माध्यम से उद्यम के निरंतर अस्तित्व और विकास को सुनिश्चित किया जाना है तो भी नियुक्तिकरण अपना महत्व प्रदर्शित करता है। मानव संसाधनों को यदि हम बहुत सही तरीके से इस्तेमाल करना चाहते हैं, क्योंकि जैसे मशीन है या और कोई एसेट है, कोई भी संपत्ति है व्यवसाय के अंदर, बिल्कुल इसी तरह से मानव जो संसाधन है वो भी एक संपत्ति के रूप में संस्थान में विद्यमान होता है और इसका इष्टतम उपयोग अर्थात सबसे अधिक से अधिक उपयोग सुनिश्चित नियुक्तिकरण की सहायता से ही संभव है। ओवरमैनिंग अर्थात एक काम को करने के लिए ज़्यादा लोगों का जमा होना, इससे बचने के लिए भी कर्मियों और उच्च श्रम लागतों के उपयोग को नियुक्तिकरण रोकता है। एक ही समय में अब आने वाले कर्मचारियों की आवश्यकता को यह पूर्व अनुमान पहले से ही लगा लेता है, अर्थात जब कार्य है और लोग नहीं होंगे तो इसे हम विघटन, कार्य के विघटन कहते हैं। कार्य के विघटन से बचने के लिए भी हमें नियुक्तिकरण की आवश्यकता होती है। इसलिए हमें पहले से ही यह जानना होता है कि कोई भी कार्य कंप्लीट करने के लिए, पूरा करने के लिए हमें कितने कर्मियों की आवश्यकता होगी। तो जितने कर्मियों की हमें आवश्यकता होती है उतने ही कर्मियों की उपलब्धता कराना हमारे लिए आवश्यक हो जाता है। इसलिए ना तो अधिक लोग हों और ना ही कम लोग हों कार्य को करने के लिए, तो यही नियुक्तिकरण का महत्व है, क्योंकि कार्य के अनुरूप मानव संसाधनों को उपलब्ध कराना ही नियुक्तिकरण का कार्य है।
इसके अलावा अपने मूल्यांकन के लिए उद्देश्य मूल्यांकन और उचित इनाम के माध्यम से कर्मचारियों की नौकरी की संतुष्टि और मनोबल में भी सुधार करता है नियुक्तिकरण। अंत में हम ये जानना चाहेंगे कि नियुक्तिकरण सभी जितने भी संगठन के कार्य होते हैं, उन सभी कार्यों को कुशलतापूर्वक निष्पादित जो है वो किया जाना चाहिए और नियुक्तिकरण इसको कार्य को भली प्रकार करता है। यदि सही प्रकार के कर्मचारी उपलब्ध नहीं हैं तो इससे सामग्री, समय, प्रयास और ऊर्जा का अपव्यय होगा, अर्थात इनका होने वाला खर्च अधिक हो जाएगा, जिसके परिणाम स्वरूप उत्पादकता कम हो जाएगी और उत्पादों की गुणवत्ता भी खराब हो जाएगी। यदि हम सही उत्पादकता को बनाए रखना चाहते हैं और उत्पाद की गुणवत्ता को भी बनाए रखना चाहते हैं तो इसके लिए नियुक्तिकरण कार्य को भी हमें सुनिश्चित कराना होगा और अपने कार्य को सही दिशा देने के लिए भी नियुक्तिकरण का ही बहुत विशेष महत्व होता है। अब हम जान लेते हैं कि नियुक्तिकरण मानव संसाधन के रूप में किस प्रकार जाना जाता है। यह एक ऐसा कार्य है जिसमें सभी प्रबंधकों को करने की आवश्यकता होती है। यह एक ऐसा विभिन्न और विशिष्ट कार्य है जिसमें मानव संबंधों के कई पहलुओं पर विचार किया जाता है। यह प्रबंधकों का काम होता है कि वे अपने संगठन में रिक्त स्थानों को भरें एवं यह सुनिश्चित करें कि वे योग्य लोगों के साथ ही बने रहें। इसके बाद उन्हें संगठन के लक्ष्यों के अनुरूप काम करने के लिए प्रशिक्षित एवं प्रेरित करें। अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में किसी संगठन की सफलता काफ़ी हद तक मानव संसाधन की क्षमता, प्रेरणा और प्रदर्शन पर ही निर्धारित होती है। इसके अलावा मानव संसाधन के रूप में नियुक्तिकरण छोटे संगठनों में यदि हम देखें तो प्रबंधक कर्मचारियों के वेतन, कल्याण और कामकाजी परिस्थितियों से संबंधित सभी कर्तव्यों का पालन सिर्फ एक व्यक्ति के द्वारा, प्रबंधक के द्वारा या मालिक के द्वारा किया जा सकता है। परंतु जैसे-जैसे संगठन का आकार बढ़ता है, जैसे-जैसे संगठन में कार्य करने वाले व्यक्तियों की संख्या बढ़ती है, तब मानव संसाधन विभाग नामक एक अलग विभाग का गठन किया जाता है, जिसमें लोगों के प्रबंधन के विशेषज्ञ होते हैं। वे इस बात का ध्यान रखते हैं कि इतने सारे व्यक्तियों के द्वारा किस प्रकार कार्य किया जाना है, किस प्रकार की गतिविधियों का आपस में संबंध स्थापित किया जाना है और हर व्यक्ति के क्या कर्तव्य होंगे। तो मानव संसाधन प्रबंधन में कई विशेष गतिविधियां और कर्तव्य शामिल होते हैं जिन्हें मानव संसाधन कर्मियों को करना चाहिए।
अब हम देख लेते हैं कि मानव संसाधन प्रबंध के कौन-कौन से कर्तव्य हैं। सबसे पहला कर्तव्य है भर्ती, अर्थात लोगों की तलाश करें, कौन-कौन व्यक्ति कार्य करने के इच्छुक हैं, यही भर्ती से तात्पर्य है। नौकरियों का विश्लेषण किया जाना, नौकरियों का विवरण तैयार करने के लिए नौकरियों के बारे में जानकारी एकत्रित किया जाना मानव संसाधन प्रबंध के कर्तव्य में शामिल होता है। इसके अलावा क्षतिपूर्ति अर्थात पारिश्रमिक देना और प्रोत्साहन योजनाओं का विकास करना भी मानव संसाधन प्रबंध के कर्तव्यों में प्रमुख है। जब कोई केसेस आ जाते हैं, कोर्ट में जाना पड़ता है, लॉ सूट में भी कंपनी का बचाव करना और कानूनी जटिलताओं से बचना, ये भी मानव संसाधन प्रबंध के कर्तव्यों में शामिल है। मानव संसाधन प्रबंध के अन्य कर्तव्यों में कुशल प्रदर्शन और करियर विकास के लिए कर्मचारियों का प्रशिक्षण और विकास प्रमुख है, क्योंकि जब हम अपने कर्मचारियों को प्रशिक्षण और विकास के लिए प्रेरित करेंगे तो इससे कुशल प्रदर्शन सुनिश्चित होगा। कर्मचारियों के कुशल प्रदर्शन का सीधा प्रभाव संगठन की सफलता पर पड़ता है। इसके अलावा श्रम संबंधों और संघ प्रबंधन संबंधों को बनाए रखना भी मानव संसाधन प्रबंध के कर्तव्यों में सम्मिलित है। शिकायतों और सुझावों को संभालना, सामाजिक सुरक्षा और कर्मचारियों के कल्याण के लिए प्रदान करना भी मानव संसाधन प्रबंध के कर्तव्यों में शामिल होता है। तो आपने देखा कि किस प्रकार मानव संसाधन के जो कार्य हैं, कर्तव्य हैं, वो कितने महत्वपूर्ण हैं। चलिए अगले चरण में हम जानते हैं कि स्टाफिंग प्रोसेस अर्थात नियुक्तिकरण की प्रक्रिया क्या है। तो सबसे पहले है इसमें मानव शक्ति आवश्यकताओं का आकलन, जिसमें हम ये देखने की कोशिश करते हैं कि हमें कितने लोगों की आवश्यकता होगी। इसके बाद है भर्ती, अर्थात लोगों को प्रेरित करना कि वे हमारे यहाँ पर अप्लाई करें। तीसरा है चयन, अर्थात जिन लोगों ने भर्ती प्रक्रिया में शामिल जो एप्लीकेशंस हमारे पास आई हैं उनमें से ये सेलेक्ट करना कि किसको हम अपने यहाँ कार्य करने के लिए चयन उसका करें और किसको रिजेक्ट करें। इसके बाद है अनुस्थापन एवं अभिविन्यास, फिर है प्रशिक्षण एवं विकास, फिर है प्रदर्शन का निष्पादन मूल्यांकन, फिर है पदोन्नति एवं भविष्य नियोजन एवं अंतिम चरण है पारिश्रमिक। इस बात का हम विशेष ध्यान रखेंगे कि जब भी हम नियुक्तिकरण प्रक्रिया के बारे में बात करें या एवं किसी भी प्रक्रिया की जब हम बात करें तो एक के बाद एक सिलसिलेवार चरणों को लिखना अति आवश्यक है। एक भी चरण यदि पहले से बाद में हो गया तो पूरी की पूरी प्रक्रिया जो है वो ख़राब हो जाती है। इसलिए एक प्रक्रिया के अंदर सिलसिलेवार तरीके से क्रमबद्ध होकर के चरणों का किया जाना आवश्यक होता है। आइए अब जानते हैं इन चरणों को हम एक एक करके डिटेल में।
जिसमें पहला है मानव शक्ति आवश्यकताओं का आकलन। तो मानव शक्ति या जनशक्ति दो तरह के विश्लेषण की आवश्यकता की मांग करती है, जिसमें पहला है वर्कलोड एनालिसिस या काम के बोझ का विश्लेषण कि हमारे पास काम कितना है, क्योंकि यह जानना जरूरी है कि जितना काम होगा उतने ही हम लोगों को कार्य करने के लिए बुलाएंगे। दूसरा है वर्कफोर्स एनालिसिस अर्थात कार्य बल का विश्लेषण। कार्य बल विश्लेषण से तात्पर्य विभिन्न नौकरियों के प्रदर्शन और संगठनात्मक उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए आवश्यक मानव संसाधनों की संख्या और प्रकार का आकलन करने में सक्षम होता है। कार्यबल विश्लेषण से संख्या और उपलब्ध प्रकार का पता चलता है। वास्तव में इस तरह की कवायद से हमें यह पता लगता है कि क्या हम समझदार, अतिश्रेष्ठ या आशावादी कर्मचारी हैं। कार्यभार विश्लेषण भी अति आवश्यक है, क्योंकि विभिन्न नौकरियों के प्रदर्शन एवं संगठनात्मक उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए आवश्यक मानव संसाधनों की संख्या और प्रकार का आकलन करने में ही हम सक्षम हो पाएंगे। इसके बाद दूसरा है भर्ती। भर्ती को भावी कर्मचारियों की खोज करने और संगठन में नौकरियों के लिए आवेदन करने के लिए उत्तेजित करने की प्रक्रिया के रूप में हम परिभाषित कर सकते हैं। नौकरी विवरण लिखने की प्रक्रिया में उत्पन्न जानकारी और उम्मीदवार प्रोफाइल का उपयोग रिक्त स्थितियों के खाली होने वाले विज्ञापन को विकसित करने के लिए किया जाता है। आवश्यक उद्देश्य भावी नौकरी के उम्मीदवारों का एक पूल बनाना होता है। भर्ती के आंतरिक एवं बाह्य दोनों स्रोतों का पता लगाया जा सकता है। आंतरिक स्रोतों का उपयोग सीमित सीमा तक ही किया जा सकता है। हम अगले अंक में आंतरिक स्रोतों एवं बाह्य स्रोतों के भर्ती के जो स्रोत हैं उनके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। ताज़ा प्रतिभा और व्यापक पसंद के लिए बाहरी स्रोतों का उपयोग किया जाता है। तीसरा चरण है चयन। चयन से तात्पर्य सेलेक्ट करना, ये सुनिश्चित करना कि संगठन जितने भी हमारे भर्ती के तहत जो भावी कर्मचारियों ने अप्लाई किया है उन सब के बीच उपलब्ध साधनों के बीच सबसे अच्छा कौन है। तो उस चयनित लोगों के आत्मसम्मान और प्रतिष्ठा को बढ़ाता है और उन्हें गंभीरता से ये बताता है कि संगठन में ये सब कार्य करना है जिसके लिए आपको इतने सारे लोगों की भीड़ में से चुना गया है। चयन का तात्पर्य चुनाव से है। उपलब्ध श्रेष्ठ जो विकल्प है उनमें श्रेष्ठतम विकल्प के चुनाव से चयन का तात्पर्य होता है। चयन भर्ती के चरण में विकसित भावी उम्मीदवारों के पूल में से चुनने की प्रक्रिया होती है।
और यदि कर्मचारी की प्रेरणा अधिक है तो उनकी दक्षताओं को भी मजबूत किया जा सकता है, वे बेहतर प्रदर्शन करें जिससे कि संगठनात्मक प्रभावशीलता बनी रहे। अपने सदस्यों के करियर की उन्नति के अवसर प्रदान करके संगठन न केवल भावी कर्मचारियों को आकर्षित करता है, बल्कि प्रतिभाशाली लोगों को अपने संगठन में बनाए भी रखता है। इससे अगला चरण है प्रदर्शन की या निष्पादन मूल्यांकन। अर्थात जब कर्मचारियों का चयन किया जा चुका तो अब वे कर्मचारी काम पर लगेंगे, अपने कार्य को करेंगे। कर्मचारियों को प्रशिक्षण की अवधि से गुजरने के बाद और कुछ समय के लिए नौकरी पर रहे उनके प्रदर्शन का मूल्यांकन करने की आवश्यकता होती है, क्योंकि यदि आपने अच्छे से अच्छा कर्मचारी नियुक्त भी कर लिया है तब भी आपको यह जानना आवश्यक होता है कि दिए गए कार्य को वह भली प्रकार कर भी पा रहा है या नहीं। प्रदर्शन मूल्यांकन का अर्थ होता है किसी पूर्व निर्धारित मानकों के विपरीत कर्मचारी के वर्तमान या पिछले प्रदर्शन का मूल्यांकन करना। इसलिए प्रदर्शन मूल्यांकन प्रक्रिया में नौकरी को परिभाषित भी किया जाता है, प्रदर्शन को स्पष्ट भी किया जाता है और ये प्रतिक्रिया जो है वो प्रदान की जाती है कि आपने जो कार्य किया वो किस प्रकार श्रेष्ठ है या फिर उसमें सुधार की गुंजाइश है। नियुक्तिकरण के अगले चरण में हम पढ़ेंगे प्रशिक्षण एवं विकास। हर एक को शीर्ष पर उठने का अवसर होना चाहिए। इस तरह का अवसर प्रदान करने का सबसे अच्छा तरीका होता है कर्मचारी सीखने की सुविधा। अर्थात जब हमारे यहाँ कर्मचारी कार्यरत हैं तो समय के साथ-साथ, बदलते समय के साथ-साथ उन्हें भी कुछ नया सीखने के अवसर प्रदान किए जाने चाहिए। उन्हें भी बदलते हुए समाज को देखते हुए, बदलता हुआ व्यवसाय का जो वातावरण है उसके साथ बदलते हुए अपने कर्मचारियों का प्रशिक्षण एवं विकास सुनिश्चित करना भी संगठन की जिम्मेदारी होती है। संगठनों के पास या तो आंतरिक प्रशिक्षण केंद्र होते हैं या फिर प्रशिक्षण और शैक्षिक शैक्षणिक संस्थानों के साथ गठबंधन करने के लिए अपने कर्मचारियों की निरंतर सीखने की प्रक्रिया को सुनिश्चित किया जाना होता है। अगला चरण है अनुस्थापन एवं अभिविन्यास। अनुस्थापन अर्थात प्लेसमेंट। आपने सुना भी होगा कि बहुत सारी प्लेसमेंट एजेंसीज कार्य करती हैं, परंतु यहाँ पर तात्पर्य होता है कि जब कर्मचारी का चयन किया गया है तो वो कर्मचारी आकर के अपनी जगह पर विराजमान हो, अपने स्थान के कार्यभार को संभाले, उसके पद से उसका परिचय कराया जाए। जबकि अभिविन्यास चयनित कर्मचारी को अन्य कर्मचारियों से परिचित कराता है और संगठन के नियमों और नीतियों से भी परिचित कराता है। तो अनुस्थापन एवं अभिविन्यास बहुत ही महत्वपूर्ण चरण है।
अगला चरण है पदोन्नति एवं भविष्य नियोजन। सभी संगठनों के लिए यह आवश्यक हो जाता है कि वे करियर से जुड़े हुए मुद्दों और अपने कर्मचारियों के लिए प्रचार के तरीकों को संबोधित करें। प्रबंधकों को कर्मचारियों के दीर्घकालिक हितों की सेवा के लिए गतिविधियों को भी डिजाइन करने की आवश्यकता होती है। उनका पूर्वानुमान लगाना भी आवश्यक होता है। उन्हें कर्मचारियों को अपनी पूरी क्षमता के अनुसार विकसित करने के लिए और अपनी क्षमता के अनुसार कार्य करने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। पदोन्नति में वृद्धि की जिम्मेदारी से पदों पर रखे जाने का उल्लेख होता है। कर्मचारियों की पदोन्नति एवं भविष्य नियोजन से कर्मचारी संगठन में बना रहता है और उसे छोड़कर जाने के बारे में नहीं सोचता। अगला चरण है पारिश्रमिक। हर व्यक्ति कार्य जब करता है तो पारिश्रमिक के लिए ही करता है, क्योंकि अब उसको अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए पारिश्रमिक की आवश्यकता होती है। सभी संगठनों में अपने कर्मचारियों के लिए वेतन और वेतन योजना स्थापित करने की आवश्यकता होती है। नौकरी के मूल्य के आधार पर विभिन्न वेतन योजनाएं तैयार करने के अलग-अलग तरीके भी होते हैं। इसीलिए पारिश्रमिक कर्मचारियों को जाने वाले सभी प्रकार के वेतन या पुरस्कारों को संदर्भित करता है। यह प्रत्यक्ष वित्तीय भुगतान जैसे कि वेतन, वेतन प्रोत्साहन, कमीशन और बोनस के रूप में भी हो सकता है, एवं अप्रत्यक्ष भुगतान जैसे कि नियोक्ता भुगतान, बीमा या छुट्टियां। तो इस प्रकार आपने देखा कि पारिश्रमिक किस प्रकार एक महत्वपूर्ण चरण है नियुक्तिकरण की प्रक्रिया में। तो शिक्षार्थियों, आज हमने जाना कि नियुक्तिकरण का अर्थ क्या है, नियुक्तिकरण की अवधारणा क्या है, नियुक्तिकरण के महत्व क्या है एवं नियुक्तिकरण की प्रक्रिया में निहित कौन-कौन से चरण हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सभी विषय अच्छे से समझ में आ गए होंगे और मिलेंगे हम नियुक्तिकरण के अगले भाग दो में। धन्यवाद।